हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का educational study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, ssc mts हवलदार परीक्षा 2023 पेपर आपके 2 मई से शुरू होने वाला है। तो 2 मई वाला पेपर आपके लिए लेके आ चुका हूँ। स्पेशल मॉक टेस्ट रहेगा ssc mts हवलदार परीक्षा 2023 के लिए। पेपर में यही प्रश्न पूछा जाएगा। एग्जाम देने से पहले इन प्रश्नों को एक बार जरूर देख के जाइएगा। स्पेशल मॉक टेस्ट का अपने सेट वन कवर करेंगे। 2 मई वाला पूरा पेपर आपके लिए लेके आ चुका हूँ। तो जिन भी दोस्तों की ssc mts हवलदार परीक्षा 2 मई से शुरू है, वो सभी साथी इस वीडियो को बिना स्किप किए मिस किए एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को अपने शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करें उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों के बीच वीडियो को पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो पहले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, पहली केंद्रीय विधानसभा का गठन किस वर्ष किया गया था? First central legislative assembly was constituted in which year? तो पहली केंद्रीय विधानसभा का जो गठन है वो वर्ष 1921 में किया गया था। थर्ड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारतीय संगीतकार शरण रानी निम्नलिखित में से किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? Indian musician Sharan Rani is associated with which of the following music instrument? जो शरण रानी है ये सरोद वाद्य यंत्र से क्या है, संबंधित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस अवधि में सैयद वंश ने शासन किया था? In which period did the Sayyid dynasty rule? Sayyid वंश के द्वारा 1414 से 1451 तक क्या है, शासन किया गया था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वेनिया जलप्रपात भारत के किस राज्य में स्थित है? In which state of India does the Weinia falls lie? Weinia जो जलप्रपात है ये भारत के मेघालय राज्य में क्या है, स्थित है। Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको इस वीडियो में से किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता हो तो आप साथ साथ कमेंट बॉक्स में हमें उसका राइट आंसर बता सकते हैं। सभी में राइट आंसर वीडियो के एंड में चेक करूंगा, कमेंट बॉक्स में उनको लाइक किया जाएगा, ठीक है। तो आप सभी क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, रुक्मिणी देवी अरुंडेल डैश के साथ जुड़ी हुई है। Rukmini Devi Arundale is associated with, तो रुक्मिणी देवी जो अरुंडेल है ये भरतनाट्यम के साथ जुड़ी हुई हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से तत्वों के किस ब्लॉक को संक्रमण रासायनिक तत्व कहा जाता है? तो संक्रमण रासायनिक तत्व कहा जाता है डी ब्लॉक एलिमेंट्स को। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, हुमायूं को किस रानी ने राखी भेजी थी? Which queen sent rakhi to Humayun? तो हुमायूं को जो राखी भेजी गई थी वो रानी कर्णावती के द्वारा भेजी गई थी। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, किस त्योहार के दौरान खासी जनजाति के लोगों द्वारा नोक्रेम नृत्य किया जाता है? During which festival Nongkrem dance is performed by Khasi tribe people? तो ये नोक्रेम उत्सव के दौरान किया जाता है।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है बू अली शाह कलंदर का मकबरा इनमें से किस शहर में स्थित है? Tomb of Bu Ali Shah Qalandar is situated in which of these cities. तो बू अली शाह कलंदर का जो मकबरा है वो पानीपत हरियाणा में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अवधी भाषा में लिखा गया? Which among the following works have been written in Awadhi language. तो अवधी भाषा में रामचरितमानस क्या है लिखा गया है। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। काफ़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो प्रिपेयर की गई है। वीडियो में टारगेट रखेंगे पूरे 500 प्लस लाइक्स कंप्लीट करने का, और 500 दोस्तों के साथ आप इस वीडियो को शेयर करना भी मत भूलिएगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है Discovery of India was written by. Discovery of India किसके द्वारा लिखी गई है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया भारत के first prime minister Jawaharlal Nehru के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है आंध्र प्रदेश में विजयवाड़ा शहर किस नदी के तट पर स्थित है? The city of Vijayawada in Andhra Pradesh is situated on the bank of which river. तो विजयवाड़ा जो शहर है ये कृष्णा नदी के तट पे क्या है, स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ब्रह्म स्फुट सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? Brahma Sphota Siddhanta is a book written by who among the following. तो ये लिखी गई है ब्रह्मगुप्त जी के द्वारा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कांडला बंदरगाह निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? In which of the following state is Kandla port situated. Kandla जो बंदरगाह है ये गुजरात राज्य में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है हर साल किस दिन को रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो डीआरडीओ का जो स्थापना दिवस है वो हर साल 1 जनवरी को क्या है सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में पाया जाता है? Which of the following element is found in all organic compound. तो सभी कार्बनिक यौगिकों में कौन सा तत्व पाया जाता है? कार्बन पाया जाता है। Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है माउंट सेंट हेलेंस कहाँ स्थित है? Where is Mount Saint Helens located? तो ये लोकेटेड आपके अमेरिका में। Right answer option number one रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत में यारलुंग सांगपो नदी को किस नाम से जाना जाता है? By which name the river Yarlung Tsangpo is known in India. तो इसे भारत में ब्रह्मपुत्र नदी के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है गैल्वेनोमीटर क्या मापता है? What does a galvanometer measure. तो गैल्वेनोमीटर के द्वारा विद्युत धारा यानी कि इलेक्ट्रिक करंट का मापन किया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है विजयनगर राजाओं ने निम्नलिखित में से किस देवता के नाम पर शासन किया? The Vijayanagar king ruled in the name of which of the following gods. तो इन्होंने विरूपाक्ष देवता के नाम पे क्या है शासन किया था विजयनगर में। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य असम से संबंधित है? Which of the following folk dance is related to Assam. तो जो बिहू नृत्य है वो क्या असम से रिलेटेड है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किसके नियम के तहत रुपए का पहला सिक्का भारत में ढाला गया था? तो ये ढाला गया था शेरशाह सूरी के नियम के तहत। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किस वर्ष के बाद पहली बार 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र की मेजबानी करेगा? देखिए दोस्तों, जो भारत है वो उन्नीस सौ तिरासी के बाद पहली बार 2023 अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सत्र की मेजबानी क्या है करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है साइमन कमीशन ब्रिटिश संसद के डैश सदस्यों का एक समूह था। The Simon Commission was a group of dash British member of parliament. तो ये ब्रिटिश संसद के सात सदस्यों का क्या था, एक समूह था। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है किस वर्ष मिजोरम ने राज्य का दर्जा प्राप्त किया? देखिए दोस्तों, मिजोरम को राज्य का दर्जा दिया गया था उन्नीस सौ सत्तासी में। Correct answer option number four रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the Indian Agriculture Research Institute located? तो ये लोकेटेड आपके नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सबसे पहले बड़े स्तर पर 1902 में विद्युतीय वातानुकूलित का आविष्कार एवं प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो इसका आविष्कार और प्रयोग विलिस कैरियर के द्वारा किया गया था। Option number one will be the right answer. Next question में पूछा जा रहा है कि रक्त में प्लेटलेट्स की आवश्यकता डैश के लिए होती है। In blood platelets are required for. तो प्लेटलेट्स जो है वो रक्त का थक्का जमाने के लिए क्या है, जरूरी होती है हमारे ब्लड में। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है? Which of the following is the largest planet of our solar system? तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है नीरज चोपड़ा किस खेल से जुड़े हैं? Neeraj Chopra is associated with which sports? बात करते हैं नीरज चोपड़ा के बारे में, तो ये भाला फेंक से क्या है, संबंधित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण बेरी बेरी रोग होता है? Which of the following deficiency cause beri beri disease? तो ये विटामिन बी वन की कमी के कारण होने वाला एक रोग है। तो आज की स्पेशल मॉक टेस्ट में हमने टॉप 31 क्वेश्चन कवर किए। आपने वीडियो के अंत तक देखा, धन्यवाद। वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।